नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। यहाँ पर आपके लिए gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। ये सभी क्वेश्चन आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें आ सकते हैं। टारगेट है आधे क्वेश्चन सही करने का। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। कोशिश करिएगा कि आधे आपके प्रश्न सही जाएं। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पठार भारत में स्थित नहीं है? बताओ, भारत में इनमें से कौन सा पठार स्थित नहीं है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं क्या राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? भारत में कौन सा पठार स्थित नहीं है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा Maikal, option number C. Maikal पठार भारत में नहीं है। छोटा नागपुर का पठार, मालवा का पठार और बुंदेलखंड का पठार, ये तीनों पठार स्थित हैं। ऑप्शन नंबर सी मैकल पठार नहीं है। किशन गंगा किस नदी की सहायक नदी है? किशन गंगा इनमें से किस नदी की सहायक नदी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बहुत फेमस नदी है किशन गंगा और ये झेलम नदी की सहायक नदी है। ऑप्शन नंबर ए झेलम नदी की सहायक नदी है। जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति एन संजीव रेड्डी थे। Option number B N Sanjiva Reddy right answer है, एन संजीव रेड्डी। यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां समाप्त हो जाए तो किस गैस की कमी हो जाएगी? पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां समाप्त हो जाएं तो किस गैस की कमी हो जाएगी? राइट आंसर क्या है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, गैसों के नाम दिए गए हैं, उसमें से ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीजन यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टेराकोटा मंदिर के लिए प्रसिद्ध विष्णुपुर कहां स्थित है? टेराकोटा मंदिर के लिए प्रसिद्ध विष्णुपुर कहां पर स्थित है, किस राज्य में है? क्या राइट आंसर हो जाएगा? तो टेराकोटा मंदिरों के लिए प्रसिद्ध विष्णुपुर ये आपका पश्चिम बंगाल राज्य में है। पश्चिम बंगाल राज्य की राजधानी क्या है? कमेंट करके बताइए। पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है? दिसपुर या फिर कोलकाता? पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है? दिसपुर या कोलकाता? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप सभी को बताना है, दिसपुर या कोलकाता। निम्न में से कौन सा भूकंप का प्रभाव नहीं है? भूकंप के कारण क्या नहीं आएगा इनमें से? तो भूकंप के कारण यहां पर आप पढ़ो, सुनामी आ सकती है यदि समुद्र के नीचे आए, बर्फ के पहाड़ के नीचे आए तो हिमस्खलन हो सकता है, मृदा द्रवीकरण भी हो सकता है, भारी वर्षा भूकंप का कारण नहीं, ऑप्शन नंबर डी भारी वर्षा का संबंध भूकंप से नहीं, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। मयू-, मयूराक्षी शहर कहां स्थित है? मयूराक्षी नहीं, मयूराक्षी शहर बताइए, मयूराक्षी शहर कहां पर स्थित है, किस राज्य में है? फेमस मयूराक्षी शहर पश्चिम बंगाल में है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए पश्चिम बंगाल राइट आंसर है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं, तो राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं अनुच्छेद संतावन, ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद संतावन राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है, ऑप्शन नंबर डी।
महात्मा गांधी ने किस वर्ष चंपारण सत्याग्रह आरंभ किया था? कौन सा साल था जब महात्मा गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह को आरंभ किया था? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं क्या हो जाएगा राइट आंसर इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा 1917, चंपारण आंदोलन 1917। ऑप्शन नंबर यहां पर सी 1917 प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने किस वर्ष चंपारण सत्याग्रह आरंभ किया? 1917 हो चुका है। बिग बैंग सिद्धांत डैश की व्याख्या करता है। बिग बैंग सिद्धांत इनमें से किसकी व्याख्या करता है? क्या हो जाएगा राइट आंसर बिग बैंग सिद्धांत के लिए? <clears throat> बिग बैंग सिद्धांत, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्मांड की उत्पत्ति की व्याख्या करता है। ऑप्शन नंबर सी ब्रह्मांड की उत्पत्ति की व्याख्या करता है बिग बैंग सिद्धांत। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। जिन्ना ने किस तिथि को मुक्ति दिवस मनाने का आदेश मुसलमानों को दिया था? मुक्ति दिवस किस तिथि को मनाने का आदेश दिया था? क्या हो जाएगा राइट आंसर? जिन्ना ने, तो जिन्ना ने मुक्ति दिवस 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मनाने का आदेश दिया था मुसलमानों को। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका ए 22 दिसंबर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन लगातार दो बार प्रधान, राष्ट्रपति रहे? लगातार दो बार राष्ट्रपति कौन रहे? राष्ट्रपति की बात हो रही है, लगातार दो बार। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे हैं। Option number A doctor Rajendra Prasad ji लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे हैं, राइट आंसर हो जाएगा। मिथाइल आइसोसाइनेट गैस किसके कारण दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल में आपदा हुई थी, जिसके कारण यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में किसके उत्पादन के लिए प्रयुक्त होती थी? तो आपको पता होगा भोपाल गैस कांड हुआ था, मिथाइल आइसोसाइनेट गैस निकली थी जिससे कई लोग मारे गए थे। ये एक पेस्टिसाइड या पीड़कनाशी बनाने के लिए यूज होती थी। ऑप्शन नंबर डी पेस्टिसाइड या पीड़क राशि बनाने के लिए यूज होती थी methyl isocyanate. Option number D यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, देशभक्ति गीत सारे जहां से अच्छा के रचयिता कौन है? सारे जहां से अच्छा के रचयिता कौन है? देशभक्ति गीत सारे जहां से अच्छा के रचयिता कौन है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा Allama Mohammad Iqbal. Option number C Allama Mohammad Iqbal सारे जहां से अच्छा के रचयिता है, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती या नहीं गिरती? अरब सागर में जाकर नहीं गिरती, बताइए कौन सी नदी है जो अरब सागर में जाकर नहीं गिरती है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? यहां पर जो नदियां दी गई हैं, गोदावरी नदी अरब सागर में नहीं गिरती, सिंधु, ताप्ती और साबरमती अरब सागर में गिरती हैं। गोदावरी नदी अरब सागर में जाकर नहीं गिरती, ऑप्शन नंबर बी। अगला, भारत में ट्रेजरी बिल सर्वप्रथम कब निर्गत किया गया था? ट्रेजरी बिल सबसे पहले कब निर्गत किया गया था? क्या हो जाएगा राइट आंसर ट्रेजरी बिल के लिए? तो भारत में ट्रेजरी बिल सबसे पहले निर्गत किया गया था, राइट आंसर हो जाएगा 1917, ऑप्शन नंबर बी 1917। ट्रेजरी बिल सबसे पहले निर्गत किया गया था 1917, ऑप्शन नंबर बी। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे बताइए? स्वतंत्र भारत के सबसे पहले राष्ट्रपति कौन थे? क्या हो जाएगा राइट आंसर? स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिया गया है doctor Rajendra Prasad ji, option number B doctor Rajendra Prasad ji स्वतंत्र भारत के सबसे पहले राष्ट्रपति थे। अगला क्वेश्चन है, कार्बोरेडम किसका दूसरा रासायनिक नाम है? कार्बोरेडम किसका दूसरा रासायनिक नाम है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं क्या राइट आंसर हो जाएगा कार्बोरेडम के लिए? कार्बोरेडम, कार्बोरेडम राइट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन कार्बाइड का दूसरा नाम है, option number C silicon carbide का दूसरा नाम है कार्बोरेडम, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। 1938 और उन्नीस सौ उनतालीस में किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था? 1938 और उन्नीस सौ उनतालीस, क्या हो जाएगा राइट आंसर? राइट आंसर है Subhash Chandra Bose ji, option number B Subhash Chandra Bose ji को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। 1938 और उन्नीस सौ उनतालीस की बात है, ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। <clears throat> वह दर क्या है जिस पर जल तरंगें उठती हैं और जिसे समुद्री मील या नॉट में मापा जाता है? जल तरंगें उठती हैं और जिसे समुद्री मील या समुद्री नॉट में मापा जाता है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? राइट आंसर है तरंग गति, ऑप्शन नंबर सी तरंग गति को समुद्री मील या नॉट में मापा जाता है, option number C, option number C right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन कभी भारत का राष्ट्रपति नहीं रहा? कभी भी भारत का राष्ट्रपति के पद पर नहीं रहे, इनमें से कौन है जो अभी तक एक भी बार भारत के राष्ट्रपति के पद पर नहीं रहे? क्या हो जाएगा राइट आंसर? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिया गया है राइट आंसर है C Rajagopalachari ji, option number D C Rajagopalachari ji कभी भारत के राष्ट्रपति नहीं रहे। एस राधाकृष्णन जी भी रह चुके हैं, जाकिर हुसैन जी भी और ज्ञानी जैल सिंह जी भी। गैमेक्सिन का रासायनिक नाम क्या है बताइए? गैमेक्सिन का रासायनिक नाम क्या है? गैमेक्सिन का रासायनिक नाम क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Benzene hexachloride, benzene hexachloride, option number D right answer हो जाएगा गैमेक्सिन का रासायनिक नाम, option number D benzene hexachloride. Mughal दरबार के वृतांत किस भाषा में लिखे गए थे? मुगल दरबार के वृतांत किस भाषा में लिखे गए थे? राइट आंसर क्या है? तो मुगल दरबार की जो वृतांत थे ये फारसी भाषा में है, ऑप्शन नंबर बी फारसी भाषा में लिखे गए हैं मुगल दरबार के वृतांत, ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा फारसी भाषा। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, विज्ञान का वह क्षेत्र, विज्ञान का वह क्षेत्र कौन सा है जो ब्रह्मांड की उत्पत्ति और विस्तार का अध्ययन करता है? बताइए, ब्रह्मांड की उत्पत्ति और विस्तार का अध्ययन इनमें से कौन करता है? कौन सा क्षेत्र है विज्ञान का? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए?
राइट आंसर है कॉस्मोलॉजी में ब्रह्मांड की उत्पत्ति और उसके विस्तार का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी, कॉस्मोलॉजी में ब्रह्मांड की उत्पत्ति और उसके विस्तार का अध्ययन होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, इसमें पूछा गया आपसे, मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है? मेरा वतन पुस्तक के लेखक इनमें से कौन है? क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए राइट आंसर? मेरा वतन पुस्तक के लेखक, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा मेरा वतन लिखी थी विष्णु प्रभाकर जी ने। Option number B Vishnu Prabhakar ji, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा मेरा वतन पुस्तक के लेखक Vishnu Prabhakar ji, option number B. अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रपति के सर्वसम्मति से चुने जाने का अभी तक एकमात्र उदाहरण बताइए। सर्वसम्मति से चुने जाने का अभी तक एकमात्र उदाहरण, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा नीलम संजीव रेड्डी जी, एकमात्र उदाहरण है जो सर्वसम्मति से राष्ट्रपति बने। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस विस्फोटक का नाम नोबेल तेल है? किस विस्फोटक का नाम नोबेल तेल है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर जो ऑप्शन दिए गए टीएनजी विस्फोटक है जिसका नाम नोबेल तेल है, option number A. Motilal Nehru अध्यक्ष और आठ अन्य कांग्रेस नेताओं ने भारत के संविधान का प्रारूप किस वर्ष तैयार किया? तो मोतीलाल नेहरू जी अध्यक्ष थे और आठ अन्य कांग्रेस नेताओं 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 ने मिलकर भारत के संविधान का प्रारूप तैयार किया था। सन था 1928, ऑप्शन नंबर बी 1928 राइट आंसर हो जाएगा 1928। निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का पहला परागकर्ता, परागणकर्ता मतलब पॉलिनेटर पार्क स्थित है? परागणकर्ता या पॉलिनेटर पार्क कहां पर स्थित है इनमें से? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा Uttarakhand, option number D Uttarakhand right answer इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? हिंदी हिंदू हिंदुस्तान ये नारा किसने दिया था? तो हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने दिया था। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका ए भारतेंदु हरिश्चंद्र राइट आंसर इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार बताइए। भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे जो कि कांग्रेस से नहीं थे? यहां पर क्या राइट आंसर हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा V V Giri ji, option number A. Bharat का राष्ट्रपति चुने जाने वाले पहले गैर कांग्रेसी उम्मीदवार थे वीवी गिरी जी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक विस्फोटक नहीं है? यहां पर आपको जो नाम दिए गए हैं कौन सा एक विस्फोटक नहीं है? राइट आंसर क्या है?
टीएनजी, टीएनटी और आरडीएक्स है। नाइट्रोक्लोरोफॉर्म विस्फोटक नहीं है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए नाइट्रोक्लोरोफॉर्म ये विस्फोटक नहीं है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव किस तिथि को पारित किया? पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव किस तिथि को पारित हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा? राइट आंसर हो जाएगा 19 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को पारित हुआ था। ऑप्शन नंबर बी 19 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ था। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सी तिलहन की एक किस्म है बताओ? तिलहन की एक किस्म कौन सी है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं क्या हो जाएगा राइट आंसर? तिलहन की एक किस्म, यहां पर आपको जो नाम दिए गए हैं इसमें से तारा मीरा तिलहन की एक किस्म है। ऑप्शन नंबर डी तारा मीरा तिलहन की एक किस्म है। अरेबिका कॉफी है, इसमें से बाकी कॉफी है कुछ। तारा मीरा तिलहन की एक किस्म है। हवाई द्वीप समूह किस महासागर में स्थित है? हवाई द्वीप समूह किस महासागर में स्थित है? तो हवाई द्वीप समूह प्रशांत महासागर में है। ऑप्शन नंबर सी प्रशांत महासागर में हवाई द्वीप समूह। सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति कौन रहे? सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति इनमें से कौन रहे? तो यदि आप देखेंगे सबसे लंबे समय तक के लिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी भारत के राष्ट्रपति रहे। Option number A doctor Rajendra Prasad ji Bharat के राष्ट्रपति सबसे लंबे समय तक रहे। पेनिसिलिन की खोज किसके द्वारा की गई? पेनिसिलिन की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की। Option number B Alexander Fleming ने पेनिसिलिन की खोज की, राइट आंसर हो जाएगा। गुप्त काल का प्रसिद्ध दशावतार मंदिर जिसे उत्तर भारत के प्राचीनतम पंचायतन मंदिरों में से एक माना जाता है, कहां पर है? दशावतार मंदिर कहां पर है बताइए? दशावतार मंदिर तो देवगढ़ का है दशावतार मंदिर, फेमस देवगढ़ दशावतार मंदिर है देवगढ़ में। ऑप्शन नंबर डी गुप्त काल के समय का। निम्नलिखित में से किस त्योहार को पूरे भारत में पतंगबाजी उत्सव के रूप में मनाया जाता है? पतंगबाजी उत्सव के रूप में किस त्योहार को मनाया जाता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो पतंगबाजी उत्सव के रूप में यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं मकर संक्रांति मनाया जाता है। Option number D Makar Sankranti right answer है। कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? हरे प्रकाश को इनमें से कौन सा ग्रह उत्सर्जित करता है? यहां पर आपको जो ग्रह दिए गए हैं, वरुण ग्रह जिसको नेपच्यून कहा जाता है, हरे प्रकार प्रकाश को उत्सर्जित करता है। ऑप्शन नंबर सी। भारत के चौथे राष्ट्रपति इनमें से कौन थे? भारत के चौथे राष्ट्रपति, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं कौन थे? चौथे राष्ट्रपति भारत के थे वीवी गिरी जी। वीवी गिरी जी भारत के चौथे राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा, भारत के चौथे राष्ट्रपति वीवी गिरी जी। डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का प्रयोग किया जाता है? डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का यूज होता है? <clears throat> तो डबल रोटी के निर्माण में यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं सैक्रोमाइसेज का यूज होता है। ऑप्शन नंबर सी सैक्रोमाइसेज का यूज डबल रोटी के प्रयोग में होता है। Option number C right answer है। अगला क्वेश्चन है, हैदराबाद शहर के संस्थापक का नाम बताओ। <clears throat> हैदराबाद शहर के संस्थापक का नाम क्या है? तो हैदराबाद शहर के संस्थापक का नाम है Nizam ul Mulk. Option number B Nizam ul Mulk Hyderabad शहर के संस्थापक थे। ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किस राज्य में सांभर झील स्थित है? सांभर झील किस राज्य में स्थित है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं सांभर झील राइट आंसर हो जाएगा, राजस्थान राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी राजस्थान राज्य में सांभर झील स्थित है, राइट आंसर है। डाक टिकट संग्रह का शौक क्या कहलाता है? डाक टिकट संग्रह करने का शौक क्या कहलाता है? तो डाक टिकट संग्रह करने का जो शौक है फिलाटेली कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी फिलाटेली कहलाता है डाक टिकट संग्रह करने का शौक। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व निम्न में से कौन उपराष्ट्रपति नहीं बना था? कौन राष्ट्रपति बनने के पहले उपराष्ट्रपति नहीं बना था? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं क्या राइट आंसर हो जाएगा? तो ऊपर के तीनों उपराष्ट्रपति रह चुके हैं, उसके बाद राष्ट्रपति बने। ज्ञानी जैल सिंह जी सीधे राष्ट्रपति बने थे। Option number D Giani Zail Singh ji सीधे राष्ट्रपति बने थे। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन प्रदूषक संकेतक होता है? प्रदूषक संकेतक, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं कौन होता है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से लाइकेन एक प्रदूषक संकेतक है। ऑप्शन नंबर सी लाइकेन एक प्रदूषक संकेतक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के किस त्योहार में कृषि पूजा के लिए बैल और अन्य मवेशियों का उपयोग किया जाता है? कृषि की पूजा के लिए बैल और अन्य मवेशियों का उपयोग किया जाता है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ में पोला त्योहार मनाया जाता है जिसमें कृषि की पूजा होती है, उसमें बैल और अन्य मवेशियों का उपयोग किया जाता है। बौद्ध स्थल ताबो मठ कहाँ अवस्थित है? बौद्ध स्थल ताबो मठ कहाँ पर है? फेमस है ताबो मठ और ये हिमाचल प्रदेश में। Option number D Himachal Pradesh. निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री भी थे? कौन से राष्ट्रपति पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री भी थे? तो राष्ट्रपति बनने के पहले गृह मंत्री भी थे Giani Zail Singh ji. Option number B Giani Zail Singh ji right answer है। निम्नलिखित में से किसे जैविक खाद के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? जैविक खाद के रूप में किसे प्रयुक्त किया जाता है? यहां पर आपको जो दिए गए हैं नाम, नीम, एजोला, यूरिया, पोटेशियम। जैविक खाद के रूप में एजोला को यूज करते हैं, एजोला। हड़प नीति किसने लागू की थी? हड़प नीति किसने लागू की थी? तो हड़प नीति लागू की थी लॉर्ड डलहौजी ने। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका सी, लॉर्ड डलहौजी के द्वारा हड़प नीति लागू की गई थी, राइट आंसर है।
पेपारा वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में है? पेपारा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो पेपारा वन्यजीव अभ्यारण्य है केरल में। ऑप्शन नंबर एक केरल राइट आंसर है। चांद बीबी का विवाह किससे हुआ था? चांद बीबी का विवाह किससे हुआ था? तो चांद बीबी का विवाह हुआ था आदिल शाह से। Option number A Adil Shah. जब राष्ट्रपति मृत्यु, त्यागपत्र, पदच्युत या अन्य कारणों से अपने कर्तव्य को नहीं निभा सकता तो उपराष्ट्रपति कितने समय के लिए राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है? तो जो उपराष्ट्रपति है मैक्सिमम आपका छह माह कार्य कर सकता है राष्ट्रपति के रूप में, उसके बाद चुनाव होना जरूरी है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। मिर्च का तीखापन किसके कारण होता है? तो मिर्च में तीखापन ये होता है आपका कैप्साइसिन के कारण। ऑप्शन नंबर बी कैप्साइसिन के कारण मिर्च में तीखापन होता है। लास्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ उनतीस में भारत के किस गवर्नर जनरल ने सती प्रथा को अपराध घोषित करते हुए इसे समाप्त कर दिया? तो सती प्रथा को अपराध घोषित करते हुए समाप्त कर दिया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिंक। आपके लिए क्वेश्चन है, कमेंट करके बताना है, स्टेनलेस स्टील के आविष्कारक कौन है? स्टेनलेस स्टील के आविष्कारक कौन है? ए या बी में से कोई एक आंसर सही है। ए या बी में से कोई एक आंसर सही है, तुक्का मारो या सही पता हो तो अच्छी बात है, सही नहीं पता हो तो कमेंट कर देना, मैं आपको सही आंसर बता दूंगा कमेंट में, सही आंसर आपको बता दूंगा कमेंट में। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, अपने ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। हमने आपके लिए दस हज़ार gk की pdf बनाई है, पचास हज़ार gk क्वेश्चन है, उसमें से दस हज़ार छांटे हैं जो बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, आपके एग्जाम में आ सकते हैं। ये pdf जिसको भी चाहिए तीन सौ रुपये की pdf है, लेकिन अभी निन्यानवे रुपये मिल रही है। नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना, व्हाट्सअप कर लेना। जय हिंद, जय भारत।